आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कक्षा दसवीं के विज्ञान विषय के प्रश्न बैंक के प्रश्नों के उत्तर। तो देख लेते हैं प्रश्न बैंक के प्रश्नों का उत्तर। तो इनमें से बहुत सारे जो प्रश्न हैं वो आपको परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध में मिल जाएगा, लेकिन कुछ जो प्रश्न हैं उसके उत्तर आपको परीक्षा बोध नहीं, परीक्षा अध्ययन में नहीं मिलेगा। तो इसे मैंने बहुत ही मुश्किल से ढूंढा है, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। जो जो प्रश्नों का उत्तर नहीं मिला है आप सिर्फ उनको देख लेना, बाकी आपके पास है तो आप गाइड में टिक कर लेना, ठीक है। तो गाइड में टिक करना और जो नहीं है उसको आप लोग एक कॉपी लेना और उस कॉपी में लिख लेना, ठीक है, इसके आंसर को। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इतना ही आपको करना है। तो चलो शुरू करते हैं। तो मैं आपको अध्याय वाइज बताऊंगा क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है, तो आपको अध्याय वाइज ही मैं कंप्लीट करा पाऊँगा। तो मैं सभी सब्जेक्ट के पूरा कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं विज्ञान सब्जेक्ट के। तो पहला है अध्याय एक में है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण दिया हुआ है। अब इसमें देख लेते हैं, तो यहाँ पे वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, ठीक है। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखो तो यहाँ पे पहला है, किसी रासायनिक अभिक्रिया का निर्धारण होता है जब, तो क्या लोगे यहाँ पे चार ऑप्शन में, अवस्था में परिवर्तन हो, रंग में परिवर्तन हो, तापमान में परिवर्तन हो। तो यहाँ पे आएगा चारों, तीनों आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे उपरोक्त, सॉरी यहाँ पे आएगा, ठीक है। चलो देखते हैं उपरोक्त में से कोई या सभी, ठीक है। यहाँ पे है उपरोक्त में से कोई या सभी, ये ऑप्शन आपको लेना है, द को लेना है, ठीक है। इसके बाद देखो दूसरा क्या है, यदि मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन किया जाए तो चमकदार श्वेत लौ उत्पन्न होता है, मतलब होती है, एवं यह श्वेत चूर्ण में परिवर्तित हो जाता है। ये चूर्ण रासायनिक रूप में होता है, रूप से होता है। तो इसका आंसर का आपको क्या लेना है, इसका आंसर लेना है मैग्नीशियम, सिर्फ मैग्नीशियम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लेना है मैग्नीशियम ऑक्साइड लेना है, ठीक है। तो मैग्नीशियम के ऑक्साइड होता है। इसके बाद है कैल्शियम ऑक्साइड की जल के साथ अभिक्रिया किस प्रकार होती है, तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है। तो ऊष्माक्षेपी लेना है यहाँ पे। इसके बाद है चौथा है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है, तो यहाँ पे आपको लेना है एलपीजी का दहन। नेक्स्ट है पांचवा है, जल का विद्युत अपघटन एक अपघटन अभिक्रिया है, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के निकलने में मोल अनुपात होगा, तो यहाँ पे एक अनुपात एक आएगा। आगे देखते हैं छठवां, देर तक सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखने पर वह काला पड़ जाता है, क्यों? तो इसका आंसर आपको लेना है सिल्वर क्लोराइड का अपचयन हो जाता है। नेक्स्ट है, सूर्य के प्रकाश में श्वेत रंग का सिल्वर क्लोराइड धूसर रंग का हो जाता है, यह अभिक्रिया उदाहरण है। तो यहाँ पे आपको लेना है विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। इसके बाद नेक्स्ट है, जिन अभिक्रियाओं में उस उष्मा का अवशोषण होता है उन्हें कहते हैं संयोजन अभिक्रिया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है, तो यहाँ पे P B two N O three आपको स को लेना है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट है, खाद्य पदार्थों का कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में टूटना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है ऊष्माशोषी अभिक्रिया। इसके बाद ग्यारहवा है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया रासायनिक अभिक्रिया है? तो इसका आंसर लेना है चाइना डिश में पेट्रोल का खुले में रखना, ये है, ठीक है। इसके बाद बारहवां प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सी एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? तो यहाँ पे आपको आंसर लेना है लोहा, लौह पदार्थ में जंग लगना, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। इसके बाद है सोने और प्लेटिनम को गलाने वाले अम्ल का क्या नाम है? तो इसको हम बोलते हैं एच सी एल, ठीक है, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यहाँ पे लिखा है, तो इसको आपको लेना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है चौदहवां प्रश्न, किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? अभिकारक कहलाते हैं। तो यहाँ पे आपको अभिकारक लेना है। इसके बाद देखते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति। तो चलो रिक्त स्थानों की पूर्ति देख लो। तो यहाँ पे पहला है पाप ध्वनि, यहाँ पे पॉप ध्वनि से जलने वाली गैस क्या है? हाइड्रोजन है, एच टू लेना है। हमारे शरीर के कोशिकीय स्तर पर भोजन का दहन अपचयन कहलाता है, ठीक है, अपचयन आएगा वहाँ पे। लंबे समय तक सेवन न करने पर सूखे मेवों के सड़ने का कारण क्या है? विकृति गंधिता है। इसके बाद है एच टू ओ का योग तथा ओ टू का ह्रास अपचयन अभिक्रिया कहलाता है, तो यहाँ पे अपचयन आएगा। दीवार पर सफ़ेद करने के दो तीन दिन बाद दीवार पर चमक आ जाती है, ऐसा क्यों? यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट बनाने में होता है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट बनने लगता है इसलिए होता है, तो सी ए सी ओ थ्री बनाने में है। इसके बाद है संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो कैल्शियम कार्बोनेट है, यही आपको लिखना है, सी ए सी ओ थ्री लिखना है। बिना बुझे हुए चूने का सूत्र क्या होता है? सी ए ओ होता है, ठीक है, कैल्शियम मोनोऑक्साइड, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड पढ़ सकते हो, कैल्शियम मोनोऑक्साइड पढ़ सकते हो, तो ये इसका सूत्र होता है, ठीक है। इसके बाद अब देख लेते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न देख लेते हैं। तो पहला है यहाँ पे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए। तो देख लेते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो देखो यहाँ पे ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी दोनों दोनों प्रश्न दिए हुए हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे दोनों को लेना है, ठीक है। पहला एक अति लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक में दोनों है, दोनों आंसर रहेगा। तो पहला आप देख लेते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या है। जिस रासायनिक अभिक्रिया में उत्पादों के साथ ऊष्मा भी निकलती है वह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाता है। इसका एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, ठीक है, ये एग्जाम्पल लेना है, लिख लेना है, याद कर लेना आपको। इसके बाद है ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ये दूसरा प्रश्न है, अति लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक का दूसरा प्रश्न है। तो इसका भी आंसर देख लेते हैं, दोनों को एक साथ मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है वह ऊष्माशोषी अभिक्रिया है, ठीक है। दूसरा प्रश्न भी आपको मिल गया। चलो आगे देखते हैं, तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न क्या है? तीसरा प्रश्न है श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें देखना है श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं। तो इसका आंसर आपको लिखना है, श्वसन में एक मंद दहन ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड जल वाष्प एवं एटीपी के रूप में ऊष्मा निकलती है, इसलिए इसे ऊष्मा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। बस इतना ही आपको लिखना है इसमें। चलो आगे देखते हैं।
इसके बाद है अवक्षेपण अभिक्रिया किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए, ठीक है। तो अवक्षेपण अभिक्रिया देखते हैं। तो देखो अवक्षेपण अभिक्रिया जब दो विलयनों को मिलाया जाता है और उनकी अभिक्रिया से श्वेत रंग के एक पदार्थ का निर्माण होता है जो जल में अविलेय हो, मतलब जल में अविलेय है, इस अविलेय पदार्थ को अवक्षेपण कहते हैं। जिस अभिक्रिया में अवक्षेपण का निर्माण होता है उसे अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ गया। और हमें एक उदाहरण भी देना है, तो देखो यहाँ पे N A two S O four, ठीक है, एक्वा मतलब पानी, ठीक है, B A C L O, फिर एक्वा लिखा है, फिर A B A S O four, ठीक है, यहाँ पे एस है, इसके बाद two N A C L, उसके बाद फिर ए क्यू है, ठीक है। तो ये है और आपको इसको पूरा लिखना है या ना पूरा याद करना है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। अगला प्रश्न क्या है, विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रिया में एक अंतर, ठीक है, एक अंतर बताना है, तो देख लो मैं आपको आंसर बता देता हूँ। उत्तर, विस्थापन अभिक्रिया जब कोई एक तत्व दूसरे तत्व को उसके यौगिक में विस्थापित कर देता है तो वह विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। अब द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या है, विस्थापन अभिक्रिया में दो अलग-अलग परमाणु या परमाणुओं के समूह का आपस में आदान प्रदान होता है, उसे हम द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। इतना को आपको याद करना है, ठीक। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है, तेल एवं वसा युक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है। तो इसका आंसर लिखना है आपको, तेल एवं वसा युक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है, ठीक है, ये प्रश्न है। उत्तर देखते हैं। उत्तर है, तेल एवं वसा युक्त पदार्थों को वायुरोधी बर्तनों में रखने से अपचयन की गतिविधि गति धीमी हो जाती है। तेल एवं वसायुक्त पदार्थ को नाइट्रोजन से भी इसलिए युक्त किया जाता है ताकि उसमें अपचयन न हो सके, ठीक है, ये इसका आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है, इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए। तो इसका आंसर आप देख लो, वियोजन अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनते हैं, जबकि संयोजन में दो या दो अधिक अभिकर्मक संयुक्त होकर एकल उत्पाद बनते हैं। इसके एग्जाम्पल भी दिया है, ठीक है, यहाँ पे देखो रासायनिक समीकरण दिया है, आपको ये भी याद करना है इसमें, इस अभिक्रिया के। फिर इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला है, सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है। इसका आंसर आपको क्या लिखना है, सोडियम को केरोसिन तेल मतलब वही है मिट्टी का तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है, तो ये प्रश्न है, ठीक है। इसके बाद आगे देखो यहाँ से है, सोडियम सक्रिय धातु है जो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से क्रिया कर, क्रिया करके सोडियम ऑक्साइड बनाता है या पानी से क्रिया कर सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा हाइड्रोजन उत्पन्न करती है, इसलिए इसे मिट्टी के तेल में डुबोकर सुनिश्चित रखते हैं, ठीक है, ये इसका आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला क्या है, वायु में जलाने के पूर्व मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। तो इसका आंसर होगा, यदि मैग्नीशियम रिबन में नम वायु के संपर्क में रहता है तो उस पर सफ़ेद रंग की मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत जम जाती है। यह परत मैग्नीशियम के जलने में अवरोध पैदा करती, इसलिए मैग्नीशियम रिबन को पहले रेगमार से साफ किया जाता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर है। इसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए, ठीक है। तो देखते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो इसका आंसर आपको लिखना है, एक ही अभिक्रिया में यदि किसी चीज़ की ऑक्सीकरण होता है तो किसी दूसरी दूसरी का अपचयन होता है, इसलिए उनका अलग, इनका अलग अलग अध्ययन न करके एक साथ अध्ययन करने, करते, करने हैं और दोनों को मिलाकर रेडॉक्स कहते हैं, ठीक है। तो दोनों को अलग-अलग ना करके, देखो इसको अगर समझा जाए तो इसे इस प्रकार समझ सकते हैं कि अलग-अलग अभिक्रिया ना करके साथ-साथ करते हैं, उसे हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। बस इतना भी आप लिख सकते हो, ये भी इसका आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से है इसका रेडॉक्स अभिक्रिया। और इसका एक एग्जाम्पल भी है, तो देखो यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल भी दिया है, ठीक है। तो आपको इस एग्जाम्पल को लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। अब आते हैं लघु प्रश्न में, ठीक है। तो तीन नंबर के प्रश्न अब आपको देखने को मिलेगा। अभी दो नंबर के आप लोग आप लोगों ने देखा, अब तीन नंबर के प्रश्न में क्या-क्या आ सकते हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। तो ये सब प्रश्न बैंक के क्वेश्चन हैं। चलो देखते हैं आगे। संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं, एक संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। तो देखो यहाँ पे देख लेते हैं, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारक एवं उत्पादों के कुल द्रव्यमान समान हो, अर्थात अभिक्रिया के पहले एवं उसके पश्चात प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या समान हो, तो वह समीकरण संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के परिपालन के लिए रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। इसके बाद इसमें देखते हैं लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक दूसरा का आंसर देख लेते हैं। रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की हीट एवं ट्रायल विधि क्या है, तो हमें हीट एवं ट्रायल विधि बताना है। तो देखो इसका आंसर, दोनों और के, ठीक है, दोनों और के अणुओं की संख्या को बढ़ा घटाकर समीकरण को संतुलित किया जाता है, जिसे अनुमान विधि या हीट एवं एंड ट्रायल विधि कहते हैं। रासायनिक समीकरण को संतुलित करने के लिए सर्वप्रथम अणुओं में से ऑक्सीजन, हाइड्रोजन को छोड़कर दूसरे परमाणु को संतुलित करते हैं तथा गैस के तथा गैस के लिए लिखते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के तीन उदाहरण दीजिए। तो इसके तीन उदाहरण देना है, तो ये आपको गाइड में नहीं मिलेगा, ना ही आपको ऑफिस में मिलेगा, आप इसे बुक से लेना है, ठीक है। इसका आंसर मैं ही बता रहा हूँ क्योंकि ये, ये वाला टॉपिक मैंने अभी आपको समझाया है, तो बहुत कम चांस है कि यहाँ पे तीन उदाहरण लिखे कह के आएगा प्रश्न, आएगा तो ऊष्माक्षेपी और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया ही आएगा क्वेश्चन में, ठीक है, इसलिए मैं इसको नहीं दे रहा हूँ। अगला है चौथा है, विकृति गंधिता किसे कहते हैं, खाद्य पदार्थों को इसके बचाने हेतु कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पे इसका आंसर क्या है, वसा या तेल से बने खाद्य पदार्थों में अधिक समय तक रखने से ओ टू द्वारा उनका अपचयन हो जाता है, जिससे उनका स्वाद एवं गंध बिगड़ जाता है, इसे विकृति गंधिता कहते हैं। जैसे कि आलू, चिप्स, नमकीन आदि को पैकेट में पैक करते समय उसके नाइट्रोजन भरी जाती है जो अपचयन को रोकती है, ठीक है। तो ये इसका आंसर रहेगा। इसके बाद लास्ट प्रश्न है, जंग की आ, जब जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है, ये इसका प्रश्न है। तो आंसर क्या होगा, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के नीले घोल में डुबोया जाता है तो लोहा कॉपर सल्फेट के घोल से कॉपर को विस्थापित करके फेरस सल्फेट का हरा विलयन बनाता है, इस कारण विलयन का रंग बदल जाता है। तो यहाँ पे देखो कॉपर सल्फेट है, एफ ई है, ठीक है, आयरन है, फिर F E S O four हरा रंग मतलब आयरन सल्फेट है और ये कॉपर है, तो ये हरा विलयन में इस तरह से बदल जाता है। तो ये इसका रासायनिक सूत्र है। तो इस तरह से अध्याय एक के सारे प्रश्नों का मैंने आपको उत्तर दे दिया है। तो प्रश्न बैंक में जितने भी प्रश्न थे अध्याय एक में वो सारे प्रश्नों का आंसर आपको मिल गया। बस क्या करना है, आपको याद करना है। इसके बाद बाकी जो अध्याय है उसका वीडियो मैं आपको बाद में प्रोवाइड करा दूंगा।